Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट्स वीडियो में, जहां डेली बेसिस पे आपको बेस्ट पॉसिबल एनालिसिस मिलता है। आज की मार्केट भी देखेंगे तो सिंपली जो भी हमने डिस्कस किया था मार्केट में, अगर आपने वो फॉलो किया था कल की वीडियो में जो हमने डिस्कशन की थी, तो आप गजब के ट्रेड्स बना सकते थे। तो इस वीडियो में डिटेल bank nifty का एनालिसिस होने वाला है। जैसा आपको पता है वीकेंड्स पे हम nifty and bank nifty का सेपरेट एनालिसिस करते हैं। इस वीडियो में आपको डिटेल bank nifty का एनालिसिस मिलेगा मंडे के लिए भी, एंड ओवरऑल वीकली बात भी करेंगे। लेकिन सबसे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं या आपने सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं, तो इससे बेटर एनालिसिस गारंटीड नहीं मिल सकता है। इसके साथ साथ वीडियो को लाइक कर दिया करो यार, इतना परफेक्ट सेटअप डेली आपको देते हैं एंड आपसे लाइक भी नहीं हो रहा है। सेटअप देख के सिर्फ प्रॉफिट नहीं करना है, लाइक बटन भी दबाओ, ठीक है। फटाफट लाइक ज़रूर कर दो वीडियो को। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आ जाए, दिखाएं मैजिक क्या डिस्कशन थी और क्या हुआ एग्जैक्टली मार्केट में। bank nifty का एनालिसिस करते हैं डिटेल में। सबसे पहले इंट्राडे मार्केट देखते हैं। बेस्ट एनालिसिस जैसा लिखा है वही मिलता है यार आपको, डेली बेसिस पे पता है, जो लोग भी फॉलो कर रहे हैं उन्हें परफेक्टली पता है। अब देखो क्या हुआ मार्केट में आज, गैप डाउन ओपनिंग हुई, परफेक्ट। अभी कोई एंट्री मिल रही है? नहीं मिल रही। हमने सिंपली क्या डिस्कस किया था कल की वीडियो में, यहाँ पे हमारी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है पहला। bank nifty में हमने ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ब्रेक नहीं किया था, तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट जब ब्रेक होगा ना तब हम पुट्स में एंट्री करेंगे। लेकिन उसमें एक और चीज़ हमने आपको कही थी, ट्रेंड लाइन और जो हमारा लेवल है वो बहुत नियर बाय है, तो हम डायरेक्टली वेट करेंगे 40,900 के सपोर्ट का ब्रेक होने का, फिर हम पुट्स में एंट्री करेंगे और टारगेट्स 40,700 एंड 40,500। क्लियरली हमने डिस्कस किया। आप देखो मॉर्निंग से हो क्या रहा है, गैप डाउन ओपनिंग, थोड़ा मार्केट अपसाइड भी जाती है, लेकिन यहाँ अपसाइड लेवल का भी ब्रेकआउट नहीं मिला है। क्यों नहीं मिला है? देखो 41,060 लेवल है, इसका ब्रेकआउट यहाँ पे क्यों नहीं मिला है? क्योंकि कोई कंफर्मेशन कैंडल नहीं बनी है, तो इसलिए वहाँ से हमें फिर डिप देखने को मिलता है। ट्रेंड लाइन तो हमने ब्रेक कर दी, लेकिन मैंने आपको बहुत सिंपली कहा था ट्रेंड लाइन के बाद इमीडिएट एक सपोर्ट है, तो इमीडिएट एंट्री नहीं करनी है। ट्रेंड लाइन ब्रेक होने दो, कंफर्मेशन मिलने दो, तब एंट्री करेंगे। 40,900 लेवल ब्रेक होना चाहिए। अब यहाँ पे सिंपली देखो, अगर आप हमें फॉलो करते हैं आपको पता ही होगा क्या कंडीशन है, और न्यू है तो आपके लिए मैं फिर से बता देता हूँ। देखो हमें कैसे पता लगता है कि लेवल लोअर साइड ब्रेक हो रहा है। ये कैंडल ब्रेक कर रही है लेवल को, क्लियरली दिख रहा है 40,900। उसके बाद हमें एक कंफर्मेशन कैंडल चाहिए, क्योंकि अगर मार्केट को वो मूव कंटिन्यू रखना है तो एक और कैंडल उसी डायरेक्शन में बनेगी, तभी तो फॉल आएगा ना। तो वो कंफर्मेशन कैंडल का हम वेट करते हैं। अब नेक्स्ट कैंडल देखो, मार्केट फिर लेवल के अबव आ गई, ट्रेंड लाइन के आसपास रेजिस्टेंस फेस कर रही है। यहाँ फिर एक रेड कैंडल बन रही है, फिर लेवल ब्रेक हो रहा है, लेकिन उसके बाद फिर से आप देखो कोई कंफर्मेशन कैंडल नहीं बन रही, फिर ग्रीन कैंडल्स बनती है और हम अपसाइड आ जाते हैं। 41,060 लेवल परफेक्टली वर्क कर रहा है।
इसके बाद देखो ट्रेंड लाइन पे ही मार्केट ऑलमोस्ट पूरा टाइम सपोर्ट ले रही है। अब गजब का ट्रेड दिखाऊं आपको आज, गजब का ट्रेड। ये जो पॉइंट्स है ना, ये एग्जैक्ट पॉइंट्स थे जहां से आज आप पुट्स में एंट्री कर सकते थे। कैसे कर सकते थे, लेवल तो नहीं दिख रहा ना, लेकिन मैं आपको हमेशा क्या बताता हूँ, लेवल और एक चीज़ मार्क करने के लिए फिर से आपको मैजिक दिखाता हूँ। क्यों मैं आपको डेली कहता हूँ सुपर ट्रेंड यूज़ करो, क्योंकि मैंने सालों से टेस्ट किया है, मैजिकली वर्क करता है मेरे लिए, इसीलिए आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बताता हूँ, वैल्यू करो और यूज़ करो। हाँ, कुछ बेवकूफ़ लोग होंगे जिनको सामने चीज़ें दिखती हैं फिर भी वो एक्सेप्ट नहीं कर सकते, लेकिन आप लोगों को तो मैं डेली दिखा रहा हूँ ना, मैजिकली वर्क करता है सुपर ट्रेंड। आप देखो, इससे बेटर कोई ट्रेड ही नहीं मिल सकता पूरे दिन में। मार्केट में अपमूव आता है लेकिन एग्जैक्ट सुपर ट्रेंड रेजिस्टेंस तक आती है मार्केट। यहाँ से पुट्स में एंट्री करनी थी और यहाँ पे गजब का ट्रेड आपको देखने को मिला है। यहीं से ये पूरा फॉल देखने को मिला है हमें, गजब का फॉल, एग्जैक्ट टॉप से एंट्री कि रेजिस्टेंस पे आई है मार्केट, रेजिस्टेंस से फॉल आएगा। पहली बार ऑलरेडी मार्केट आपको बता चुकी है कि इस पे रेजिस्टेंस फेस कर रही है, सेकेंड टाइम फिर आती है, आपको एंट्री मिलती है फिर से, और आप देखो गजब का फॉल एग्जैक्ट टॉप से आप बना सकते थे। सुपर ट्रेंड परफेक्टली वर्क करता है। उसके बाद फॉल आता है मार्केट में और इस बार 40,900 देखो लेवल ब्रेक भी हुआ है और कंफर्मेशन भी मिली है। तो सुपर ट्रेंड का मैजिक तो आपने देख ही लिया, लेकिन हमने आपको ट्रेड क्या बताया था कि अगर 40,900 लोअर साइड ब्रेक होगा आपको पुट्स में एंट्री करनी है। टारगेट्स क्या थे, 40,700 एंड 40,500। अब सिर्फ एंट्री इंपॉर्टेंट नहीं है कि हमें एंट्री मिल गई, मैजिक है कि हम एग्जैक्टली टारगेट्स तक आते हैं। इसीलिए कहता हूँ कि इससे परफेक्ट एनालिसिस कोई आपको दे ही नहीं सकता है, क्योंकि सिंगल पॉइंट का भी डिफरेंस नहीं है। आप देखो क्या हो रहा है मार्केट में, एंट्री मिली, पहला target 40,700, second target 40,500, pin point exactly आज का डे लो। तो इससे परफेक्ट एनालिसिस और आप क्या चाहते हो? यही ट्रेड बताया था मैंने आपको, याद होगा। नहीं है या नए हो चैनल पे, कहीं डाउट है, हमारी सारी वीडियोस चैनल पे अवेलेबल है। एंड कल की वीडियो जाके मैं तो कहूँगा देखो जाके क्या हमने ये बात की है या नहीं की है, और बिल्कुल लॉजिक के साथ सब कुछ एक्सप्लेन करते हैं, ये नहीं कि रैंडम बस ऐसे ही लॉजिक के साथ कि ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी तो मार्केट वीक होगी, लेकिन इमीडिएट एक सपोर्ट है तो आपको उसके ब्रेक होने का भी वेट करना है। तो अगर आपने वीडियो देखी तो आप लॉस कर ही नहीं सकते थे अगर आप सेटअप को फॉलो कर रहे हो तो। जैसे ही ब्रेकडाउन मिला है, कंफर्मेशन मिली है, मार्केट में फॉल ही तो आया है और दोनों टारगेट्स आए हैं। मार्केट में डे एंड में बाउंस आया, लेकिन कहाँ से? पहले हमारा टारगेट आया और उस टारगेट से बाउंस देखने को मिला है। तो इससे सिंपल और परफेक्ट एनालिसिस और क्या होगा। मैं सभी से ये भी कहूँगा कि वीडियो पे कमेंट करो यार, डेली इतना परफेक्ट एनालिसिस देते हैं, इतनी रिसर्च करके आपको सब कुछ बताते हैं। अभी मार्केट में बहुत नेगेटिव न्यूज़ आई थी, पर हमने क्लियरली कहा था bank nifty में पहले लाइफ टाइम टॉप लगेगा, उससे पहले कोई रेजिस्टेंस ही नहीं है। कल हमने पहले लाइफ टाइम टॉप लगाया और उसके बाद ये फॉल देखने को मिल रहा है हमें।
ऑलमोस्ट थर्टीन हंड्रेड पॉइंट्स का फॉल हमने टॉप से देखा है। तो सब कुछ आपके सामने है, कुछ प्रूव करने की ज़रूरत है नहीं हमें, क्योंकि डेली हम ऐसा एनालिसिस देते हैं। ये बात हो गई आज की, लेकिन हमारा काम यहाँ तो ख़त्म होता नहीं है। हम डेली आपको एक परफेक्ट सेटअप देते हैं। तो मंडे के लिए सेटअप की बात करेंगे, लेकिन पहले ब्रॉडर व्यू पॉइंट जान ले कि वीकली क्या व्यू पॉइंट है, वीकली क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स है, और ट्रेंड हमें वही बताएंगे। जो हम लाइफ टाइम टॉप की बात कर रहे थे वो ट्रेंड और पोजिशनल व्यू पॉइंट था ना, इंट्राडे का नहीं था। तो अब ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट की बात कर लेते हैं, फिर मंडे के सेटअप पे भी आएंगे। ठीक है, चलिए आ जाते हैं हमारे वन डे टाइम फ्रेम पे। ये हमारा फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है, जो हम इंट्राडे एनालिसिस करते हैं वो इस पे करते हैं। आ जाते हैं one day time frame. Last week ही हमने आपको क्लियरली कह दिया था कि मार्केट क्लियर कट बुलिश है, फोर्टी थाउजेंड के जब से अबव आई थी कि न्यू लाइफ टाइम हाई लगेगा, फोर्टी वन एट थर्टी हमारा टारगेट है, इससे पहले कोई रेजिस्टेंस ही नहीं है। यानी हमने आपको ये फोर्टी थाउजेंड पे बताया था और eighteen hundred thirty points bank Nifty में हमने कैच किया है। पोजिशनली क्लियर और सिंपल यही व्यू पॉइंट दिया था आपको, कोई रेजिस्टेंस नहीं है मिड में, वरना लेवल मिल जाते हैं 500, 700, 900 पॉइंट्स पे पोजिशनली, इंट्राडे 200, 300 पे मिल जाते हैं, लेकिन मिड में 1800 पॉइंट्स तक कोई रेजिस्टेंस नहीं थी और क्लियरली हमने आपको वो कहा और मार्केट ने हमें एग्जैक्टली फिर से राइट प्रूव किया। लास्ट टाइम भी जो लाइफ टाइम टॉप लगा था ना, उस टाइम हमने 2500 पॉइंट्स की रैली कैच की थी और फिर लास्ट टाइम भी हमने एग्जैक्टली टॉप पे एग्जिट किया था। जो लोग है उस टाइम से उन लोगों को पता है। और फिर पिन पॉइंट लास्ट टाइम भी लाइफ टाइम टॉप पे बता दिया था कि यहाँ अब आपको एग्जिट हो जाना है। फाइव ईयर डाटा का एनालिसिस किया था कि यहाँ टॉप लगेगा, यहाँ से रिवर्सल आएगा। लास्ट टाइम भी वही हुआ और इस बार भी देखो, इस बार भी हमने टॉप कैच किया है। तो मार्केट में कहते हैं टॉप एंड बॉटम कैच करना पॉसिबल नहीं है, लेकिन टॉप तो हमने आपको दो दिखाई दिए ना, बॉटम भी आपको पता होगा। ये पूरे फॉल में thirty to one sixty level fall से पहले ही बता रहे थे हम कि बॉटम यहाँ लगेगा थर्टी टू वन सिक्सटी पे, ये भी आपको याद होगा। और कहीं किसी को डाउट होना तो हमारे चैनल की सबसे अच्छी चीज़ है कि पुराने से पुरानी वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल है। मोर देन टू ईयर्स से एनालिसिस कर रहे हैं हम और हर वीडियो अवेलेबल है, आप जाके देख लो डेट वाइज, जिस दिन टॉप लगा है, जिस दिन बॉटम लगा है, हर वीडियो मिल जाएगी आपको। और वहाँ हमने क्लियरली एक्सप्लेन किया होगा कि यहाँ बॉटम लगेगा, यहाँ टॉप लगेगा, क्यों लगेगा, एनालिसिस करके सब कुछ क्लियरली एक्सप्लेन किया होगा। सब कुछ पॉसिबल है, लेकिन आपको रेगुलरली एक सिस्टम को फॉलो करना है। वीकली टॉप लग चुका है, जो भी व्यू पॉइंट था कि बुलिश मार्केट है वो व्यू पॉइंट ओवर हो चुका है, क्योंकि हमने बात की थी टॉप तक जाएंगे, टॉप लगाएंगे, फोर्टी वन एट थर्टी तक जाएंगे, तो वो आ चुका है हमारा टारगेट जो हम कंटिन्यूस अप मूव की बात कर रहे थे, वहां पे हमने एग्जिट कर लिया था। अब आगे के लिए क्या व्यू पॉइंट है, नेक्स्ट वीक के लिए इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, देखो इमीडिएट एक मेजर सपोर्ट है फोर्टी थाउजेंड लेवल, तो पोजिशनली हम बेरिश भी नहीं है मार्केट में। पोजिशनली अब बेरिश मार्केट में हम तब होंगे जब 40,000 लोअर साइड ब्रेक होगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट नेक्स्ट पूरे वीक के लिए 40,000 लेवल है। पहली बार यहाँ डिप आएगा तो क्या करोगे आप? कॉल्स में एंट्री करोगे। यहाँ पे डिप मिलेगा 40,000 पे तो आप कॉल्स में एंट्री करोगे। यहाँ बहुत मेजर सपोर्ट है। तो अभी भी बाय ऑन डिप्स की ही मार्केट है। अपसाइड का टारगेट आ चुका है लेकिन अभी भी बाय ऑन डिप्स की ही मार्केट है। और अपसाइड मेजर रेजिस्टेंस हम तो आपको पहले से बता रहे हैं, बहुत सारे लोग अब आपको बताने लग जाएंगे, लेकिन आपको पता लग ही चुका होगा 41,830 लेवल ये है upside major resistance level. Market prove कर चुकी है, लेकिन मार्केट के प्रूव करने से पहले हमने आपको ये लेवल बताया था। ये रेंज है जिसको आपको प्ले करना है नेक्स्ट वीक। तो ये हो चुका है bank nifty का पोजिशनल व्यू पॉइंट। अब आ जाते हैं इंटरेस्टिंग चीज़ पे कि भाई मंडे को क्या करें। ये तो पोजिशनल व्यू पॉइंट है, जो होल्डिंग के लिए ट्रेड्स बनेंगे उनके टारगेट्स, लेकिन इंट्राडे में क्या करें हम, इंट्राडे कैसे ट्रेड्स बनाएं? तो पहली चीज़ सुपर ट्रेंड मार्क कर लो, वरना बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। पहली चीज़। अब लेवल्स का सेटअप जान लेते हैं भाई, लेवल से कैसे ट्रेड्स बनाने। जैसे आज 40,900 के बिलो पुट्स में एंट्री थी, कल लेवल्स के अकॉर्डिंग क्या करना है, टारगेट्स भी पिन पॉइंट आए यार, मैजिक यही तो है, एंट्री भी मिलती है और टारगेट भी तो पिन पॉइंट आ रहे हैं। 40,500, इससे बेटर एनालिसिस कौन देगा? आफ्टर मार्केट नहीं दे सकता, हम तो एक दिन पहले बता रहे हैं। कोई आफ्टर मार्केट भी हमारे जैसा एनालिसिस ढूंढने जाएगा ना, नहीं मिल सकता। मंडे के लिए सेटअप देख लेते हैं। इमीडिएट सपोर्ट 40,700, क्योंकि मार्केट इसके अबव क्लोज हुई है। उसके बाद 40,500, रेजिस्टेंस 40,900, अब रेजिस्टेंस बन जाएगा। उसके अबव 41,060 एंड ये ट्रेंड लाइन भी है। अब ट्रेंड लाइन का लेवल अभी के अकॉर्डिंग बताऊंगा तो 41,130 आ रहा है। अब ट्रेड्स डिस्कस कर लेते हैं। देखो आज पुट्स की एंट्री कहाँ पे करनी थी, 40,900 के बिलो, अब बन चुका रेजिस्टेंस। अगर इसका ब्रेकआउट मिला कॉल में एंट्री करेंगे, लेकिन एग्जिट कहाँ पे करना है? एग्जिट करना है ट्रेंड लाइन पे। ट्रेंड लाइन तक ये बाउंस एक्सपेक्टेड है, ट्रेंड लाइन पे एग्जिट कर जाना है। फिर दोबारा फ्रेश एंट्री मिल सकती है अगर ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकआउट मिला। लेकिन पहला ट्रेड क्या होगा, अगर 40,900 अपसाइड ब्रेक करते हैं मंडे को, कॉल्स में एंट्री करेंगे, ट्रेंड लाइन तक टारगेट, पहली बार ट्रेंड लाइन पे एग्जिट हो जाना है। फिर वेट करना है क्या ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकआउट मिल रहा है, तो फर्दर रैली कैच करेंगे, फर्दर लेवल्स भी बताऊंगा। लेकिन पहला ट्रेड होप आपको क्लियर है। लोअर साइड बात करें तो देखो 40,700 फिर से अगर ब्रेक हो जाता है मंडे को लोअर साइड, पुट्स में एंट्री करो, पहला टारगेट 4,500 और 4,500 ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट, अब न्यू टारगेट क्या होगा, 40,200 लेवल।
ये है नेक्स्ट लेवल और टारगेट। होप एक एक ट्रेड तो क्लियर है। अभी ट्रेंड लाइन के अबव वाला भी ट्रेड बताऊंगा, लेकिन ये आपको क्लियर होना चाहिए। इससे सिंपल यार क्या समझाऊं मैं आपको, बहुत क्लियरली बता दिया है। अब ट्रेंड लाइन के अबव क्या करना है, अगर मान लो कोई गैप अप ओपनिंग हो गई या इंट्राडे में ब्रेक करते हैं ट्रेंड लाइन को अपसाइड, तो क्या करना है वो भी एक बार देख लेते हैं। देखो ट्रेंड लाइन का लेवल क्या बताया, 41,130, ठीक है, 41,130 लेवल का अपसाइड ब्रेकआउट मिलता है, कॉल में एंट्री दोबारा बनेगी, टारगेट होगा 41,350 एंड 41,650। क्लियर है सेकंड ट्रेड कॉल का, ट्रेंड लाइन अपसाइड ब्रेक करते हैं, दोबारा कॉल में एंट्री बनेगी, लेकिन पहली बार एग्जिट कर जाना भाई, फिर याद दिला रहा हूँ, पहली बार एग्जिट कर लेना, दोबारा एंट्री बना लेना चाहे। अब सुपर ट्रेंड पे कई बार पता है क्या होता है, जब लोअर साइड से इतना अच्छा बाउंस आ रहा होता है ना, तो लोगों को लगता है नहीं सुपर ट्रेंड ब्रेक हो ही जाएगा, ब्रेक हो जाएगा तो ट्रेड बना लेना ना, लेकिन अभी तो एग्जिट बन रहा है यहाँ पे और यहाँ पे पुट की एंट्री बन रही है, वो करो, गेस वर्क मत करो, होप में मत करो, जो आपके सामने चीज़ दिख रही है ना चार्ट पे उसे फॉलो करना है सिंपली। ये मत सोचो कि नहीं सुपर ट्रेंड इस बार ब्रेक हो जाएगा और रैली आती ही रहेगी, मत सोचो, गेस वर्क नहीं करना है, सामने दिख रहा है उसे फॉलो करना है। ब्रेक होगा तो पता लग जाएगा ना, फिर वो ट्रेड बना लेना, लेकिन अभी जो दिख रहा है उसे ट्रेड करो। रिवर्सल दिख रहा है, पुट्स में एंट्री दिख रही है, वो बनाओ। ऐसे ही ट्रेंड लाइन पे पहली बार एग्जिट हो जाना, दोबारा ब्रेकआउट मिलेगा, दोबारा एंट्री कर लेना, और ये आपके लेवल्स और टारगेट्स होंगे। देखो बहुत सिंपली हम एक्सप्लेन करते हैं, कॉम्प्लेक्स हम चीज़ों को बनाते नहीं है, ताकि आप इजीली फॉलो भी कर सको। लाइक कर दिया ना, नहीं किया तो देख लेना, 2-3 दिन की मैं वीडियो स्किप कर दूंगा अब तो। अगर लाइक नहीं आते इस बार 2000 तो अगले वीक 2 दिन मैं स्किप ही कर दूंगा, वीडियोज़ ही नहीं आएंगी। तो अब आपके ऊपर है, आप वीडियो चाहते हो या नहीं चाहते। 2000 लाइक्स इस वीडियो पे चाहिए, अब देख लो आप क्या चाहते हो। और सब्सक्राइब नहीं किया है, इससे बेटर एनालिसिस मिल ही नहीं सकता, गारंटीड दे रहे हैं, क्योंकि मोर देन 2 इयर्स हो चुके हैं, 2-4 दिन नहीं हुआ एनालिसिस देते हुए, मोर देन 2 इयर्स से प्रूव कर रहे हैं, इसलिए इतना कॉन्फिडेंस से कह पाते हैं कि बेस्ट एनालिसिस है तो है।